वृषभ राशि वालों का आने वाला दिन यानी कि 4 June 2021 का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ 4 June 2021 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है दसवीं, नक्षत्र है उत्तरा भाद्रपद, पक्ष है कृष्ण पक्ष, दिन है शुक्रवार। मित्रों, आने वाले समय में सूर्य उदय का समय है पाँच बज के तेईस मिनट में, सूर्य अस्त का समय है सात बज के पंद्रह मिनट में। ऋतु है ग्रीष्म। आज का दिन काल है तेरह घंटे बावन मिनट पैंतीस सेकंड का। महीना है ज्येष्ठ। मित्रों, आने वाले समय में शुभ समय शुरू होता है ग्यारह बज के इक्यावन मिनट एम से बारह बज के सैंतालीस मिनट पीएम तक। मित्रों, आने वाले समय में अशुभ समय शुरू होता है आठ बज के नौ मिनट एम से नौ बज के पाँच मिनट एम तक। आने वाले समय में राहु काल शुरू होता है दस बज के पैंतीस मिनट एम से बारह बज के उन्नीस मिनट पीएम तक। दिशाशूल है पश्चिम दिशा की ओर। तो ये था आज का पंचांग। दोस्तों, इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी सुने ताकि आपका आने वाला समय बेहतर एवं शानदार हो सके। सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके वैवाहिक जीवन के बारे में। मित्रों, आने वाले समय से पहले यदि आपके वैवाहिक जीवन में कोई भी परेशानी, कोई भी समस्या था, तो आने वाले समय में उस परेशानी का अंत आपको करना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपका वैवाहिक जीवन, आपका दाम्पत्य जीवन बहुत ज़्यादा खराब होगा। तो आने वाले समय में इन बातों का ध्यान आपको रखना चाहिए। मित्रों, आप में से जो भी जातक व्यापारी हैं, कारोबारी हैं, तो आने वाले समय में यदि आप अपने व्यापार, अपने कारोबार के क्षेत्र में कोई भी परिवर्तन, कोई भी बदलाव करना चाहते हैं, तो परिवर्तन करने से पहले जो आपके सहकर्मी हों, जो आपके कर्मचारी हों, इन लोगों के साथ में आपको बात करना चाहिए एवं इन लोगों से बात करने के बाद ही कोई भी परिवर्तन आपको करना चाहिए। मित्रों, आप में से जो भी जातक छात्र हैं, विद्यार्थी हैं, तो आने वाले समय में आपके पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में आपके समय का सपोर्ट, आपके समय का साथ आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा, जिसके कारण आने वाले समय में आपके पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका आपको अवश्य मिलेगा। तो मित्रों, आने वाले समय में अपने शिक्षा के क्षेत्र में समय के दुरुपयोग से आपको बचना चाहिए। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग है पारदर्शी एवं गुलाबी। आपके लिए भाग्यशाली अंक है आठ यानी कि एट। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको मांस एवं मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप इस टोटके को आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे जय महादेव कमेंट कर दे एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद।